साल भर हम इसे इजीली स्टोर करके रख सकें, ऐसे ही आम पापड़ की रेसिपी आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने एक किलो आम लिए हैं। आम आप कोई भी ले सकते हैं, बादाम, दशहरी, तोतापुरी, कोई भी वैरायटी का आप आम यूज़ कर सकते हैं। इसे धो लेना है। तो मुझे सपोर्ट करने के लिए Village Foodies चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। और धोने के बाद में इसे एक सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है। आप जैसा चाहो वैसा इसे काट सकते हो। आप चाहे तो पहले इसके छिलके निकाल कर इसे बारीक काट सकते हो। मैंने यहाँ पर बड़े-बड़े स्लाइस ही कट किए हैं और इसे मैं चम्मच से निकाल लूँगी। कभी-कभी आम लेते वक्त खट्टे भी मिल जाते हैं, तो अब उसका यूज़ हम आम पापड़ बनाकर कर सकते हैं। कई बार आम अंदर से सफ़ेद आ जाता है और ऐसे आम खाना तो घर पर कोई भी पसंद नहीं करता, तो ज़्यादा सोचना नहीं है, ऐसे आम से हमें आम पापड़ बना लेना है। अब सारे आम के पल्प को हमें अच्छे से निकाल लेना है, इसका एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है और सारे आम को मिक्सर जार में डाल लेना है। ये एक किलो के आसपास पूरा पल्प है, इसे अब हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। आम को ग्राइंड करते वक्त एक बूंद भी पानी का यूज़ नहीं करना है, बिना पानी डाले ही इसे अच्छे से ग्राइंड करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें आम का एक भी टुकड़ा नहीं है। अब इस आम के पल्प को एक पैन में ट्रांसफ़र कर लेना है और गैस की फ्लेम को ऑन करना है। पूरे घर में आम की खुशबू बढ़िया फैल गई है। आप देख सकते हो इसे अच्छे से शाइनिंग आ गई है। एक किलो आम लिए है, इसीलिए यहाँ पर मैं एक कटोरी शक्कर ऐड कर रही हूँ। आम ऑलरेडी मीठे हैं, शक्कर कम या ज़्यादा डालना टोटली आम पर डिपेंड करता है। आम अगर ज़्यादा मीठा हो तो शक्कर कम डाले और कम मीठा हो तो शक्कर ज़्यादा डाले। अब इसे हमें कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। शक्कर की जगह आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। शक्कर डालने के बाद ये 12 से 15 मिनट तक इसे अच्छे से पका लेना है। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। जैसे जैसे आम को पकाते जाएंगे वैसे वैसे इसका कलर बदलता है।
और इसे अच्छा कलर आए इसीलिए इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी आप ऐड कर सकते हैं। मैंने फूड कलर ऐड नहीं किया है। अब इसे पकाते हुए मुझे 20 मिनट हो चुके हैं तो गैस को ऑफ कर दिया है। जिस भी प्लेट में आप आम पापड़ बनाने वाले हो उस पर थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लेंगे और यह पेस्ट एकदम गर्म रहते हुए ही प्लेट में निकाल लेंगे। इसे थाली में डालते वक्त बहुत ज़्यादा भी डाल सकते हो। ज़्यादा डालने से आम पापड़ जाड़ा बनेगा और कम डालने से यह पतला बनेगा, बट जल्दी सूख जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक किलो आम की चार प्लेट्स भरकर बढ़िया आम पापड़ बन गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक किलो आम की चार प्लेट्स भरकर बढ़िया आम पापड़ बन गया है। धूप में इसे हमें दो दिन अच्छे से सुखा लेना है। अगर आपके यहाँ धूप ना हो तो आप फैन के नीचे तीन से चार दिन तक इसे सुखा लें। जैसे मार्केट शॉप में मिलती है सेम वैसे ही आम पापड़ बनकर रेडी है। और आम पापड़ अगर अच्छे से सूखा नहीं होगा तो आप इसे और एक दिन के लिए सुखा सकते हैं। आप इसको अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कट कर सकते हो। ग्लास से भी इसे राउंड शेप में कट किया जा सकता है। एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। यह एक साल तक इजीली रहता है। तो ऐसे ही आप भी आम पापड़ बनाइए, चॉइस के अकॉर्डिंग इसके टुकड़े करें और फ्रिज में इसे स्टोर करके रखें और जब भी मन हो खाने का तब फ्रिज से निकाल कर खा लीजिए। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी? रेसिपी को लाइक, शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ Village Foodies चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। चलिए तो फिर मिलते हैं ऐसी ही यूनिक, डिलीशियस और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।